यूपी के रामपूर में सपा उमिद्वार तजीम फात्मा ने साधगी के साथ अपना नामांकन दाखिल किया इस से पहले सपा कार्याले पर धाई महीने बाद पहुंचे आजम खान ने सभा को संबोधित किया और अधिकारियों को 88 मुकद में दर्श करने पर खरी कोटी सुनाई कहा कि ये अधिकारी सरकार को बदनाम कर रहे हैं अधिकारी मुझे किस गलते की सजा दे रहे हैं मुझे भी मालूँग नहीं है मेरे बच्चे मेरे बुड़े बाई बहन वह पुलिस का जुल्म हुआ है महीं सपा पर्तियाशी ताजीम फातिमा ने कहा कि मेरा कार्यकाल अभी खत्म नहीं हुआ है एक वर्ष बाकी है लेकिन तीन चार महीनों से इस शहर के नागरिकों पर जुल्म हुए है सपास मर्दकों पर और मेरे परिवार पर जुल्म हुआ है मुकदमे लगाए गए है मेरा परिवार और मुझ पर मेरे शोहर पर मेरे बच्चों पर लगाए गई मुकदमों के जरिये बरबाद करने की कोशिश की गई है और मेरे अपने परिवार पर जो मुकदमे लगाए गए हैं मेरे परिवार को तक्विवार मुझे मेरे शोहर को मेरे बच्चों को इन मुकदमों के जरिये बरबाद करने की कोशिश की गई है तो मैंने यह सुचा कि मैं विधान सभा के लिए एलेक्शन में आएं और विधान राज्य सभा में चूंकि ज्यादा तर जो राश्ट्री ये मुद्दे हैं वही डिसकस होते हैं लोकाल इश्वूस के लिए मौका बहुत कमी मिल पाता है गो पायम अहीर पायम होगा कि अशवूस कि महीं होगा गेश्वादी को नुक्त डिसके हाथ气 को मेसबू प्राइपनों को मसबू रहाएं ल three Pacific मेरी कित्रमन उश्वूessa मेरा इंतिजार भी नभी नतीजे का इंतिजार रहेगा और नतीजे का तरीका ये होगा कि एक एक दर्वा से पर जानेंगे आप चाहे वो शहर हो ये काम पूरे सिरे के लोग पूरे उत अपने स्टाइब मेहमान एक एक दर्वा से पचा कर जब तक नहीं कराने के दर्वादा नहीं छोड़े जब दीजार बंक्वेट्स लाए है इंक्रिडिबल मारिज पलेस राज घराना and the finest banquet hall, Jyoti Garden world-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning a perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden a JBD Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें थन्यवार्द